हेलो साथियो मैं सौरव कुमार और सिचक बहाली के मुद्दे पर आपको अपडेट करा दे और लगातार जिस बिंदू के हम चर्चा करेंगे वह है कि क्या सिचक बहाली में TRE1 के सारी चीज़े समाफ्त हो गई है जैसा कि चेर्में सर कह रहे थे कि चैप्टर क्लोज हो गया ह है और काफी चीज़े आपको पता है कि TRE1 से लेकर और TRE2 तल तो आपको अपडेट करा दे यह जो मेरा वीडियो है इस वीडियो के माध्यम से जितने भी सिचका मेरती सुन रहे हैं आपको हम एक एक बिंदू बार एक चीज़ों के उचर्चा करेंगे और माध्यम यही है क आपके आंदोलन से अगर हम लोगों के आंदोलन से सरकार के पास कुसी समझा का सामधान नहीं है तो सारी चीज़ों पर आपको अपडेट करा दे कि मानिये उच नियाले के सरन में हम लोग चले गए है यह चिका कि पूरी तयारी हो गई है और कल फाइलिंग हो चुका है मतल इंतजार करना है और केस के संदर पर जो भी जानकारी होगी सभी लोगों को बताया जाएगा साथियों दूसरी महत्मुन पिश्या जिसके में जब्चा कर रहे हैं जो काफे गौर से सुने आप कि सभी लोग के मन में है कि आंदोलन की शुवात होनी चाहे क्योंकि काफी ची आया ही नहीं वाटसेप पर अपना इस्तिफा सौंप रहा है यह क्या हो गया यह इतनी बड़ी बहाली हुई और बिहाली के दूसरे चरण में कल निक्ति पत्र भी बाट दिया गया निश्चित रूप से मान्यमुत मंत्री जिद्वारा जो किया गया कि बिहार को बड़े प हाग है तो फिर इस बात की कैसे पुष्टी हो गई अगर आपको देना ही आरक्षन निश्चित रूप से मान्यमुत मंत्री जी के द्वारा जो काड़ी इना चलाई गए उसी चक बहाली में और उस बहाली की प्रकिरिया के परतंग फेज में जो बस्तचार का अंबार लगा सारी चीजों पर अगर आप्लिट करा दे तो निश्चित रूप से हम लोग पेजकाई दायर कर दी है और दूसरी परमुक बिंदू इस बिंदू की चर्चा हम करेंगे कि बहुत बड़े आंदोलन की शुरुआत होने जा रही है आपको हम बता दे कि 16 तारीक के दिन 16 जनव रहा खासकर उन लोगों के लिए जिनका डेट बर्त करण छुट गया हो या कई ऐसे कैंडिट है जिनका एक नंबर दो नंबर पांच नंबर जो जितने भी कैंडिट है जो सिचक बहाली के मुद्दे पर चाहते हैं तो मुझे लगता है कि आई सांदूलन में आने की पर चाहते हैं सिकेंड फेज में हिंदी भासा के अर्थक वसाप किया गया उसके लिए अगली बैठक कव होगी उसके लिए अभी कमेंट सक्षिन में जाए कमेंट बोक्स करें यह अगली बैठक हम कब बुलाए 17 को बुला 18 को बुला 19 को बुला यह आप बताए क्योंकि स्काइब लाध के तरफ से गलती हुई बिप शेक अज्य के तरफ से गलती हुई लगता है कि दोनों भी वहाग ने जिस परकार से गलती की आपने कहा था करेंगे आप अपति दी गए थी तो फिर किल लोग का अरे भाई कटब से उपर है आपती क्या देना है आपने अगर मांगा था आपती आपती तो ऐसा कुछ नहीं मांगा गया था टी आरीवन में पूरग पडिनाम के लिए ऐसा तो कोई आपती नहीं हाँ एक लाग से गिरिवान सेल में अप्लिकेसर दिये गये थे जिन्होंने आप मांगा था अगर उसमें किसी परगार का डाउट हुआ तो उल्टे करवाई छात्रों अभिहर्थियों पर हुई तो इस तरह की चीज़ें पर हम बिल्कुल अब्डेट आपको करा दे कि BPSC द्वारा कितनी भी चीज़ें कर ले गई है उसमें परतन पेच के बहाली से आप मुह नहीं मोर सकते हैं आपने भस्ता चार किया आपने फर्जिवारा किया आपने डॉक्मेंट वेरिफिकेशन के नाम पर खाना पूर्ती की और सारी चीज़ें अब इस बात पर आके टिकी है कि क्या सिक्षा का वहर्थियों के साथ न्याएं होगा न्याएं बहाली से सटीफिकेट जो कई जीलों से सुच्छी आ रही है कि बताया जा रहा है कि वहां दोमिसाल फर्जी वारा हुआ है और दिव्यांकता का सेटिफिकेट तो हम यह मांग भी करेंगे इसलिए जितने भी लोग के पास कोई भी सुचना आती है दोमिसाल को लेकर दिव् कब बुलाई जाएगी आप कमेंट सेक्शन में जाकर करें क्योंकि आज के बाद जो सेकेंड फेश की बहाली के पुरक पर नाम जारी होने हैं उसकी तैयारी शुरू हो जाएगी और जो लिस्ट गई है सिक्षा विभाग से 14700 इसके एमाज में कितना आएगा रिजर्ट क्यों तो अब सिक्षक अभेरती BPSC चेर्मेन के बातों बहुत सा नहीं करते हैं ट्विट के हवाले से कई चीज़े सामने आती हैं प्रेस के माध्यम से कई चीज़े सामने आती है प्रतु जो ग्यापन निकलता है जो नोटिस BPSC से निकलना चाहिए उस पर बहुत कम नोटिस BPSC से आता है इस बात की भी उनको जानकारी होनी चाहिए कि BPSC एक समय नानिक संस्ता है और समय नानिक पत्पर बैठा कोई विक्तिसिफ ट्विट करता है और ट्विट से ही सारा चीज हो रहा है तो मुझे लगता है कि BPSC को इस बात पर अपने बातों को बदलना चाहिए सिचक अभियतियों के साथ जो अन्याय हुआ जो गोटाला हुआ जो पर्थम पेच के बाहले फर्जिवारा हुआ वन्टो ओन समी चीजों पर समी बिंदुबार अगर चेचा करेंगे इतना जरूर है कि पर्थम पेच के लिए एक बड़े आंदोलन की शुरुआत हो चुकी है 16 ज झाल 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 झाल